अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक सबको खैरियत से रखे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग लेक्चर नंबर 11 से लेकर लेक्चर नंबर 15 तक जो है वो CS604 operating system को कवर करेंगे। सो स्टार्ट करता हूँ मैं आज का अपना लेक्चर। सो यहाँ पे लेक्चर्स के अंदर कुछ चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, कुछ नहीं है। जो इंपॉर्टेंट नहीं है वो मैं आपको बिल्कुल स्किप करवा दूंगा। जैसे कि अब लेक्चर नंबर 11 के अंदर आपके लिए कोई भी चीज़ करने वाली नहीं है, लेक्चर नंबर 12 के अंदर कोई भी चीज़ आपके लिए करने वाली नहीं है, तो मैं इसको बिल्कुल आप लोगों को स्किप करवाऊंगा। यहाँ पे डिफाइन दी गई है लाइट वेट प्रोसेस की कि CPU utilization and execute within the address space of the process that created, कि अब आपको जितने एड्रेस स्पेस दी गई है अगर आप उसके अंदर ही वो प्रोसेस कंप्लीट हो जा रहा है तो ये लाइट वेट प्रोसेस कहलाता है। ठीक है जी। उसके बाद यहाँ पे इसके कुछ एडवांटेज दिए गए हैं थ्रेड्स के और कुछ डिसएडवांटेज दिए गए। खैर आते तो कोई नहीं है, फिर भी आप इसको एक बार देखना चाहें तो आप देख सकते हैं, समटाइम मे भी आ भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे यूजर एंड कर्नल थ्रेड्स का कंसेप्ट दिया गया है। अब इसके अंदर यहाँ पे मल्टी थ्रेडिंग का कंसेप्ट दिया गया है, मैनी टू वन रिलेशनशिप है यहाँ पे कि many user level thread are supported per kernel thread, यानी कि मैनी, यहाँ से आप हिसाब लगाएं, मैनी मतलब मल्टीपल को वन के साथ रिलेट किया जा रहा है, मल्टीपल का वन के साथ रिलेशन किया जा रहा है, यानी कि मैनी यूजर लेवल थ्रेड्स हैं और उनका रिलेशन बनाया जा रहा है एक थ्रेड के साथ। इसी तरह यहाँ पे वन टू वन है कि एक कर्नल थ्रेड का रिलेशन बनाया जा रहा है एवरी यूजर थ्रेड के साथ। ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैनी टू वन है कि multi user level threads are multiplexed over a smaller or equal number of kernel threads, यानी कि मल्टी यूजर लेवल थ्रेड्स जो होती हैं उनको मल्टीप्लेक्स किया जा रहा होता है ओवर अ स्मॉलर और equal number of kernel thread, यानी कि या तो स्मॉल होंगे या उससे इक्वल होंगे उसके। उसके बाद यहाँ पे मजीद कोई चीज़ आप लोगों के लिए करने वाली नहीं है, इसको सारे को आप स्किप कर दें। ठीक है जी। Okay, lecture number 14, lecture number 14 के अंदर हमारे पास यहाँ पे दिया गया जी life of a process. Life of process के अंदर यहाँ पे हमारे पास process alternate between two states, process execution begin with the CPU burst and input output burst. So ये बेसिकली आपने दो चीज़ें ये याद रखनी है यहाँ पे। तो खैर मैं भी यहाँ पे इतना को खैर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, जो है मैं आपको सिर्फ वो करवाऊंगा। अब शॉर्ट टर्म शेड्यूलर को हम लोग सीपीयू शेड्यूलर कहते हैं। आ, इसमें होता क्या है कि ये सेट करता है एक प्रोसेस को और उसको फिर सीपीयू को दे देता है। उसके बाद यहाँ पे डिस्पैचर डिस्पैच लेटेंसी का कंसेप्ट दिया गया है। The time it takes for the dispatcher to stop one process and start and the running, यानी कि इसमें क्या होता है डिस्पैच लेटेंसी में कि कितना टाइम रिक्वायर होता है डिस्पैचर को कि एक प्रोसेस को रोके और दूसरे को चलाए। उसके बाद प्रीएम्प्टिव और नॉन प्रीएम्प्टिव शेड्यूलिंग का कंसेप्ट दिया जाता है। प्रीएम्प्टिव शेड्यूलिंग और नॉन प्रीएम्प्टिव शेड्यूलिंग, इसके अंदर यहाँ पे चार केसेस दिए गए हैं। सबसे पहले कि जो रनिंग स्टेट को चेंज करता है वेटिंग स्टेट के अंदर, रनिंग स्टेट को चेंज कर देता है रेडी स्टेट के अंदर, और वेटिंग स्टेट को ये चेंज करता है रेडी स्टेट के अंदर। ठीक है जी। और जब कि आपका प्रोसेस जो है वो टर्मिनेट हो रहा हो।
उसके बाद यहाँ पे प्रिएम्प्टिव और नॉन प्रिएम्प्टिव का कंसेप्ट दोबारा से दिया गया है और ये आपकी शेड्यूलिंग क्राइटेरिया कुछ थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको आप देख लीजिएगा। CPU utilization, we want to keep CPU as busy as possible, हम अपने सीपीयू को जितना बिजी होता है उतना रख सकते हैं। In real time system range from 40% for a light loaded system और 90% for a heavy use loaded system. कहता है कि हम अपने सीपीयू को जितना बिजी रख सकते हैं वो उतना उसको रखते हैं। अब अगर एक रियल सिस्टम की एग्जांपल लें तो यहाँ पे रेंज है वो 40% है लाइट लोडेड सिस्टम प्रोसेसेस की। अगर एक हैवी लोडेड की बात करें तो वो 90% बिजी रहता है, ठीक है जी। उसके बाद थ्रूपुट किसे कहते हैं कि जो कितने नंबर ऑफ प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो रहे हैं एक यूनिट टाइम के अंदर। यहाँ पे पर यूनिट टाइम आएगा, पर टाइम लिखा हुआ है, पर यूनिट टाइम लिख लीजिएगा यहाँ पे। Number of process complete per unit time is called throughput. उसके बाद टर्न अराउंड टाइम क्या होता है कि कितना टाइम रिक्वायर होता है एक प्रोसेस को सबमिट करवाने से लेकर उसके कंप्लीट करवाने तक। The time of the interval from the time of submission to the time of completion is called turn around time. इसके बाद वेटिंग टाइम दिया गया है। वेटिंग टाइम वो टाइम होता है जो कि आप का जो प्रोसेस होता है वो स्पेंड कर रहा होता है waiting in the ready queue. Response time क्या होता है? ये एक ऐसा टाइम होता है the time of submission of a request, कि ये सबमिशन जो आपने रिक्वेस्ट की है until the first response is produce, कि आपकी जो रिक्वेस्ट के ऊपर कोई फर्स्ट रिस्पॉन्स है उसके ऊपर जितना टाइम लगता है वो आपका रिस्पॉन्स टाइम कहलाता है। उसके बाद कुछ शेड्यूलिंग एल्गोरिथम दिए गए हैं, ये मैंने आपको लेक्चर प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर भी इसका थोड़ा सा बताया था कि ये आपके आगे आएंगे शेड्यूलिंग एल्गोरिथम। जिसमें यहाँ पे अलग अलग एल्गोरिथम दिए गए हैं, first come first serve algorithm, shortest job first search algorithm, priority scheduling, round robin algorithm, multi level queue scheduling, उसके बाद मल्टी लेवल फीडबैक आ गया है, उसके बाद first come first serve algorithm. The process that request the CPU first enter the ready queue first, यानी कि जो प्रोसेस फर्स्टली रिक्वेस्ट कर देगा वो सीपीयू के अंदर फर्स्टली एलोकेट हो जाएगा, ठीक है जी। उसके बाद यहाँ पे प्रोसेस और बर्स्ट टाइम दिया गया, ये बड़ा इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल यहाँ पे आ जाते हैं समटाइम। तो ये प्रोसेस दिए गए हैं आपके P one, P two, P three और यहाँ पे बर्स्ट टाइम दिया गया है। देखें आपका जो प्रोसेस है P one, P two, P three, ये तीन प्रोसेस हैं आपके। ये यहाँ पे सर ने आपको गैंट चार्ट दिखाया हुआ है, ठीक है जी। अब इसको कैलकुलेट कैसे करते हैं, देखें सबसे पहला जो प्रोसेस इंटर होगा तो वो देखें उसको कोई भी टाइम नहीं रिक्वायर, वो तो कोई वेट नहीं कर रहा, ऐसे ही है, वो तो डायरेक्टली जाके इंटर हो जाएगा, तो ये जीरो वेट आपका रिक्वायर करेगा, तो यहाँ पे सर ने जीरो लिख देना है, ठीक है। उसके बाद पी टू, अब जो पी टू है बेसिकली ये कितने सेकंड वेट करेगा, ये बेसिकली वेट करेगा कि ये आपका जो प्रोसेस है ये कंप्लीट हो, ऐसे ही है, इसको 24 टाइम वेट करना पड़ेगा, ठीक है जी। तो ये 24 ये वेट करेगा, तो इसके लिए पी टू जो है वो आपका 24 हो गया। उसके बाद पी थ्री की बात करें तो पी थ्री क्योंकि इसके भी बाद आया है पी थ्री प्रोसेस उसके भी बाद आया तो इसने यहाँ पे आना है ना, ऐसे ही है। तो 24 ये, उसके बाद ये 3 है, तो टोटल कितना हो गया 27, इसने वेट करना है, तो ये आपका 27 हो गया। अब आपने करना क्या है कि आपने सिर्फ तीनों को प्लस करना है, प्लस करने के बाद जितने यहाँ पे नंबर ऑफ प्रोसेस उसके ऊपर आपने डिवाइड कर देना है। अब नंबर ऑफ प्रोसेस यहाँ पे 3 थे तो 3 पे डिवाइड कर दिया। अब अगर नंबर ऑफ प्रोसेस 4 होते तो यहाँ पे 4 पे डिवाइड कर देते। उसके बाद यहाँ पे सेकंड दिया गया है, इसके अंदर यहाँ पे देखें पी वन जो है इसको यहाँ पे 6 असाइन किया जाएगा, पी टू जो है इसको यहाँ पे 0 असाइन किया जाएगा और पी थ्री जो है इसको यहाँ पे 3 असाइन किया जाएगा। और तीनों को यहाँ पे प्लस करेंगे, करने के बाद जो टोटल नंबर ऑफ प्रोसेस हैं वो 3 है, तो उसके ऊपर डिवाइड करके इसको एवरेज वेटिंग टाइम इसका निकाल लेंगे। उसके बाद कॉन्वे इफेक्ट क्या होता है, जब आपका एक शॉर्ट प्रोसेस जो है वेट कर रहा होता है एक लॉन्ग प्रोसेस के पीछे, तो ये आपका कन्वे इफेक्ट कहलाता है। अब ये बेसिकली जितने भी यहाँ पे गैंट चार्ट बेसिकली बनाए गए हैं ये सारे के सारे नॉन प्रीएम्प्टिव मोड के ऊपर बनाए गए हैं, ठीक है। अगर ये प्रीएम्प्टिव मोड होता तो ये प्रायोरिटी ले जाता। आगे हम लोग इंशाल्लाह प्रीएम्प्टिव के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास आ जाता है यहाँ पे लेक्चर नंबर 15 के अंदर शॉर्टेस्ट जॉब फर्स्ट शेड्यूलिंग। अब शॉर्टेस्ट जॉब फर्स्ट शेड्यूलिंग के अंदर क्या होता है, process the length of the latter's next CPU burst. Next CPU उसको असाइन होगा जिसकी बर्स्ट जो है वो लो होगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास कंसेप्ट आ जाता है प्रीएम्प्टिव और नॉन प्रीएम्प्टिव का, जो मैं आपको ऑलरेडी बता के हूँ कि प्रीएम्प्टिव के अंदर क्या होता है, जो क्रिटिकल प्रोसेस होती है उनको प्रायोरिटी दे दी जाती है, लेकिन नॉन प्रीएम्प्टिव के अंदर प्रायोरिटी नहीं दी जाती। उसके अंदर जो गिवन टाइम दे दी है उसी टाइम के अंदर उसने कंप्लीट करना ही करना है उसको, उसने ऐसे प्रोसेस को छोड़ना ही नहीं है। उसके बाद यहाँ पे अराइवल टाइम, बर्स्ट टाइम दिया गया है और ये आपने यहाँ पे कैलकुलेट करना है। ये बिल्कुल सेम मेथड के साथ, लेकिन नंबर ऑफ प्रोसेस 4 हो गए तो आपने डिवाइड बाय 4 कर देना है यहाँ पे। उसके बाद priority scheduling algorithm, priority scheduling algorithm के अंदर क्या करते हैं हम लोग, प्रायोरिटी शेड्यूलिंग के अंदर एल्गोरिथम के अंदर CPU is allocated to the process with the highest priority. CPU basically allocate किया जाता है उस प्रोसेस को जिसकी हाईएस्ट प्रायोरिटी होती है, ठीक है। हाईएस्ट प्रायोरिटी उसकी होगी जिसकी हमारे पास वैल्यू यहाँ पे स्मॉल होगी, जिसकी वैल्यू स्मॉल होगी उसकी प्रायोरिटी हाई होगी, और जिसकी वैल्यू हाई होगी उसकी प्रायोरिटी स्मॉल होगी। लेकिन इस सिचुएशन में क्या होता है कि अगर एक प्रोसेस बड़ा है तो उसको तो फिर हमेशा जो है उसकी प्रायोरिटी लो हो जाएगी और वो तो हमेशा के लिए जो ब्लॉक ही रह जाएगा। जैसे यहाँ पे दिखाया गया कि उन्नीस सौ सतासठ से लेकर एक प्रोसेस उन्नीस सौ तिहत्तर तक जो है ब्लॉक के अंदर ही पड़ा हुआ है, यानी कि वो लो प्रायोरिटी के अंदर ही पड़ा हुआ है। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यहाँ पे एक कंसेप्ट दिया गया था एजिंग का, इसे हम लोग यहाँ पे इनडेफिनेट ब्लॉकेज ऑफ स्टार्वेशन भी बोलते हैं इस प्रॉब्लम को, ठीक है जी। तो इसको यहाँ पे हम पढ़ लेते हैं एजिंग क्या होता है। एजिंग के अंदर हम लोग क्या करते हैं, ageing is the solution to the problem of the indefinite blockage of a low priority process. इसके अंदर होता क्या है, ये एक बेसिकली सोल्यूशन है जिसके अंदर हम लोग ब्लॉक कर देते हैं लो प्रायोरिटी प्रोसेस की, यानी कि अगर एक प्रोसेस जो होता है उसकी लो प्रायोरिटी होती है और जब वो एक लॉन्ग टाइम तक रहता है मेमोरी के अंदर तो उसकी प्रायोरिटी को जो है वो हाई कर दिया जाता है। ये देखें यहाँ पे लिखा हुआ है involves gradually increasing priority process that waits in the system for a long time. जो लॉन्ग टाइम के लिए जो प्रोसेस वेट कर रहा होगा उसकी फिर प्रायोरिटी हाई कर दी जाएगी और फिर वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है जी। सो यहाँ पे आपके लेक्चर नंबर 15 तक जो है वो कंप्लीट हो गए हैं।